हाँ तो कैसे हो बच्चो आज ना मैं तुम्हारी टेस्ट लेने वाला हूँ जो फेल होगा उसे मिलेगी सुजा जो पहले से ही फेल हो उसका क्या? शुप रह तू हमारी प्यारी लवली आर्मी ये वीडियो के वल मन रंचन के लिए है सोग रुपिया इसे थे उन से देखे हाँ तो मैं क्या जह रहा था? सार आप टेस्ट लेने वाले थे अरे हाँ मुझे याद आ गया आज तो तुम्हारा सोशल मेडिया का टेस्ट है हे भगवन मेने तु कुछ पढ़ा ही नहीं मुझे तो सब आता है ए तुझे पढ़ना नहीं आता किसने कहा कि मुझे पढ़ना लिखना नहीं आता वो तू होगा देख लेना मेरा कमाल देख लूंगा अब चुप चाब बैठो कहीं सर मेरा नाम ना ले इसके साथ कौन है जो टेस्ट देना चाहता है पुष्पा पुष्प रोच चुग है नहीं साला वी चलो तुम आओ वी नास कोई का सबसे के लिंटेट बच्चा है पर उसे मुझे क्या पुष्पा नाम है क्या गोवी का फ्लावर समझके रखे हो गया इसको तु देख में कहसे हराता हूँ चला डालूंगा पुष्पा वी तुझे कर दूँगा इस दुनिया से ही फ्री अरे चब तुम्हारा सोशल मेडिया का टेस अप सरू होने वाला है क्या कहा सोशल मेडिया ये तो कोई सबचेक्ट नहीं है नहीं है तो क्या हुआ अब ध्यान से सुना सवाल को पुष्पा मुवी में किसने काम किया है तुम्हारे ओप्शन है A. अर्जुन सर ने B. संजे लीला भनसाली ने C. अमरेंद्र बाहुबली ने पुष्पा मुवी तो मैंने नहीं देखी अब मैं क्या करूंगा ओप्शन नहीं हो भी पुष्पा ने तो बच्चो ध्यान से जवाब देना बहुत ही कटिन सवाल है इसके तुमें दस पॉइंट मिलेंगे अगर सही जवाब दिया तो हो भी पुष्पा शुगी सर मुझे पता है हाँ बोल सही जवाब है हो भी पुष्पा क्योंकि मैंने पुष्पा मुवी देखी है तो मेरा पुष्पा मुवी में अर्चुन सर नहीं थे क्या जेहोब का जवाब बिल्कुल सही है वाँ ए अच्छा दरा मिल जा तुमने इक कर दिखाया ये कौन सी दुनिया है अरे वाँ ये तो कितने टेंटेंटेंट है अच्छा है कि इसना स्पाइडर में नहीं देखी वरना ये तो पेड़ पर लटका हुआ ही मिलता क्यों रहे वी तुमने से फाइट करना चाता है तो आ चाल तेरे मुवी कौन लगना चाता है ये होब पास हो गया है गूबी पुष्पा को पास हो नहीं था अब मेरी बारी चंकुक वो भी एक अच्छा ही बच्चा है पर दिमाग से थोड़ा पैदल है इसलिए फिर से कहीं छे होब ना चिच्चाई अरे कोई श्रीवल्ली गाना बचा दू क्या कहा श्रीवल्ली हाँ वो नल्ली निठली ही है चुप हो जाओ सवाल पूछ रहा हूँ ए चंकुक जड़ा देख मुझे दर रहा है की नहीं नत्ता है पुष्पा मुवी फिर से देखनी पड़ेगी ए तो चुप हो जा सवाल को ठीक से सुन BTS का आरेम ए वो खुद ही बन गया ये नहीं हो सकता क्यों ये सुच है B वो टलेंटेड है इसलिए C उसको शुगी सनने कहा था इस वज़े से सर के आपने कहा था उप्सन C तो बिलकुल नहीं हो सकता B वो सबसे लड़ाई जगड़ा करता है इस वज़े से मुझेतो ऑप्सन की सही लगका है युगी सर मुझे हा बेटा जंकुक बोलो वो बहुती ज्यादा टैलेंटेड है मर गया गलत कहा इसने गलत जवाब यह सही जवाब नहीं है युगी सर मुझे सही जवाब बता दू हा पता दे अप्शन सी, शुगी से ने कहा था इसलिए एक नंबर का कथा? अप्शन है, वो खुदी बन गया होगा हैं? उह, इसी किसे पता चल गया? होबी का जवाब बिल्कुल सही है यार जेहोग तुझा सकता है अब अब जिमिन की बारी अनिवाला क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा टफ है तो त्यान से सुनना क्योंकि इसके तुम्हें 50 पॉइंट मिलेंगे बेटियस चिन को वर्डवाइड हैंसम क्यों कहा जाता है? अब ये क्यों कहा क्या मतलब मैं हूँ ही इतना खुबसूरत? तब बच्चो सोच समझ कर छवाप देना समझे? हाँ ओप्शन तो दिये ही नहीं पहले ओप्शन तो दो अरे ओप्शन तो नहीं है इसमें जरा ध्यान से देखो होगे हाँ मिला ओप्शन A उसने अपना नाम खुद ही रख लिया ये गलत है बी आर्मी ने उसका नाम रखा हाँ ये क्या? मैं पहले से ही खुबसूरत हूँ बिचारा अभी भी सदमे में ही है इसमें जिमिन का नाम क्यों नहीं है? ओप्शन C वो है ही इतना हैंसम हाँ अब चलके पता चला क्या? ओप्शन B ये सवाल ही गलत है उसने अपना नम खुद ही रख लिया है मुझे रखता है कि ये सवाल ही गलत है ओप्शन D मुझे भी बोल ले तो जिमिन का नाम इसमें क्यों नहीं है? वो भी तो हैंसम है? आर्म का नाम लेना तो तुम भूल ही गए मुझे लखता है कि ओप्शन C वो हैंसम है इस वज़े से जिमिन तुमें कुछ बोलना है? हाँ ये सवाल ही गलत है क्योंकि सवाल ऐसा होना चाहिए कि जिमिन को वल्डवाइट हैंसम क्यों कहा जाता है? एए पकवान! चुप! एए तम चुप! जंगुक तु बोल अब ओप्शन A ही बचता है कि उसने खुद ही अपना नाम रख लिया है जंगुक ने सही आंसर बताया इस वज़े से जिमिन को अब फैल किया जाता है अब जिमिन तूचा सकता है ये मेरा पहली बारता नहीं है साथ बार तु फैल हुआ है अपने पेरंस को कब पुला कर लाएगा ए बीच में पेरंस को क्यो लाते हो क्या मैं काफी नहीं अब जिनू तेरा टेस होगा तुम्हारा सवाल है कि शुगी और यूंगी दोनों एक ही नाम है तो ये रिष्टा क्या कहलाता है दोनों एक ही नाम है मतलब वो एक ही इंसान का नाम होगा जो कि आपका है सर बेलकुल सही कहा कीरू कभी गलत हो ही नहीं सकता ये आज़ा जिमिन ये क्या सवाल ही खतम हो गए ऐसा कैसे हो सकता है इसका मतलब है सर मैं बिना टेस के ही पास हो गया सर आगे क्या कोई भी सवाल नहीं है हाँ मुझे मिल नहीं रहा इसलिए एक्सम में ये ही पर ही खतम करता हूँ समझे अरे वाँ एक्सम तो खतम हो गया दस दिन बाद तुम्हें रिजल्ट मिल जाएगा पर मैं बता दू कि इस केस में ना जिमिन फेल ही होगा कोई हटाओ सारा भंदा यही पर ही फोट देगा चनल को सब्स्राइब करना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना चो कहा है वो करो ए काचा बदम खूचु राम है ये तुम लग वीडियो को लाइक करना प्लीज